Welcome friends, मैं आपके सामने Gourav Miglani. हम पढ़ रहे हैं 12th class की अकाउंटेंसी और ये हमारा वीडियो नंबर 75 है। पीछे की 74th video के अंदर हमने डिस्कस किया था कि रिवैल्यूएशन अकाउंट का हमारा फॉर्मेट क्या होता है और रिवैल्यूएशन को लेकर हमारी जर्नल एंट्रीज क्या होती हैं। तो डेफिनेटली हम रिवैल्यूएशन अकाउंट किस लिए बनाते हैं, क्योंकि एसेट्स और लाइबिलिटीज की हमको रिवैल्यूएशन करनी होती है और एसेट और लाइबिलिटी को लेकर जो भी डिफरेंस क्रिएट होता है, प्रॉफिट होता है या लॉस होता है, हमको रिवैल्यूएशन अकाउंट में शो कराना होता है। उसके बाद रिवैल्यूएशन अकाउंट में जो भी प्रॉफिट या लॉस होता है, सारी एंट्रीज करने के बाद, सारी एडजस्टमेंट करने के बाद रिवैल्यूएशन अकाउंट में या प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा, तो पार्टनर्स में हम डिवाइड कर देते हैं उनके पुराने वाले रेशो में। तो उसी को लेकर हमारा ये एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, इसको हम स्टडी कर लेते हैं। इस इक्वेशन को पहले x y z 3 2 1 के अंदर इनका रेशो है। ये रेशो कब दिया हुआ है? 31/3/2019। 31/3/2019 को इनका रेशो था 3 2 1। 31/3/2019 को ही इनकी बैलेंस शीट के अंदर ये अमाउंट है, लाइबिलिटीज एंड एसेट्स। इसको हम एक बार ध्यान से देख लेते हैं। Reserve fund 18,000, creditors 27,000, employees provident fund 5,000, capital account तीनों के हैं, एक्स का, वाई का, जेड का, 50,000, 40,000 एंड 30,000। फिक्स्ड एसेट्स हैं हमारे पास 1,50,000 की, करंट एसेट्स हैं हमारे पास 65,000 की। 2019 देखिए सेम डेट को रेशो, सेम डेट को इनकी बैलेंस शीट। अब इन्होंने 1/4/2019 को इन्होंने डिसीजन लिया, इन्होंने 1/4/2019 को डिसीजन लिया है कि हमारा जो रेशो होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। मतलब तब तक तो वो 3 2 1 में काम कर रहे थे, उसके अकॉर्डिंग इनके पास बैलेंस शीट भी रखी हुई थी, बट इन्होंने 1/4/2019 को, मतलब नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड से अपना रेशो इक्वल करने का डिसीजन लिया। मतलब तीनों का रेशो क्या हो जाएगा, 1 1 1। ठीक है, तो तीनों का रेशो क्या हो जाएगा, 1 1 और 1। इस डेट को इन्होंने कुछ और चेकिंग्स भी की हैं। क्या? फिक्स एसेट्स की वैल्यू 10% कम हो गई है, मतलब डेप्रिशिएट हो गई है। गुडविल की इन्होंने वैल्यूएशन की 3 लाख रुपए। तीसरी बात, रीवैल्यूएशन के एक्सपेंस हुए हैं 3,000 रुपए जो फर्म ने खुद पे किए हैं, Partnership फर्म ने खुद पे किए हैं। तो अपने को क्वेश्चन में क्या करना है, जर्नल एंट्रीज ही करनी है सिर्फ, और अपने को क्वेश्चन बस जर्नल एंट्रीज की हेल्प से ही कंप्लीट करना है। तो सबसे पहला हमारा इस क्वेश्चन में क्या ड्यूटी बनता है, सबसे पहले हमको क्वेश्चन में ये पता कर लेना चाहिए कि सेक्रीफाइस रेशो या गेनिंग रेशो क्या आएगा।
आप जब इस क्वेश्चन के अंदर सेक्रीफाइस रेशियो निकालोगे, सेक्रीफाइस रेशियो हमको कैसे निकालना होता है हमको पता है। सेक्रीफाइस रेशियो निकालेंगे हम old ratio minus new ratio, ठीक है। एक्स का, वाई का, जेड का आप सेक्रीफाइस रेशियो निकाल लेना। पुराना वाला रेशियो है ये, नया वाला रेशियो है 1 1 1। सेक्रीफाइस रेशियो हमने पीछे वाली वीडियोस में बहुत बार निकालना सीखा है, इसके ऊपर हमने काफी सारा वर्कआउट किया है, तो इसलिए आप वीडियो को एक बार स्टॉप करके सेक्रीफाइस रेशियो एक बार निकाल लीजिए। सेक्रीफाइस रेशियो जब आप निकालोगे तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि एक्स ने 1/6 क्या किया है, सेक्रीफाइस किया है, वाई का कुछ नहीं आएगा, जेड का 1/6 पार्ट क्या होने वाला है, गेन होने वाला है। जब आप सेक्रीफाइस रेशियो निकाल लोगे तो आपको पता चलेगा कि एक्स ने 1/6 पार्ट सेक्रीफाइस किया है और जेड ने क्या किया है, 1/6 पार्ट का क्या किया है, गेन किया है। अपने को यहां तक एक सिचुएशन अपने को क्लियर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद अपने ने क्वेश्चन में करना क्या है, सबसे पहली बात, गुडविल की वैल्यूएशन की है इन्होंने 3 लाख की। गुडविल की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम पीछे की कुछ वीडियोस में करते आए हैं। गुडविल की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होगी, अब पार्टनर्स रेशो में चेंज कर रहे हैं, पार्टनर्स रेशो में चेंज कर रहे हैं, तो जिस पार्टनर को गेन हुआ है वो 3 लाख का 1/6 भाग, 3 लाख का अगर 1/6 भाग अगर मैं बात करूं तो कितना होगा, आप काउंट करके देखिएगा। इतना पार्ट वो क्या करेगा, एक्स को पे करने वाला है। तो 3 लाख का आप 1/6 पार्ट एक बारी डिवाइड करके देख लीजिए, ये अमाउंट आने वाला है हमारा 50,000 रुपीज। तो जेड क्या करेगा, एक्स को 50,000 रुपीज पे करने वाला है, क्योंकि जिस पार्टनर को गेन होता है वो कैपिटल के प्रोपोर्शनेट के अंदर अमाउंट लेकर आएगा। 3 लाख का 1/6 हिस्सा लेकर आएगा। जेड किसको पे कर देगा, सेक्रीफाइस करने वाले को। सेक्रीफाइस किसने किया है, एक्स ने किया है। तो हमारी पहली जर्नल एंट्री क्या बनेगी, देखिए, Z capital account debit to X capital account, कितना अमाउंट, 50,000। ये 50,000 क्यों पे किया, क्योंकि 3 लाख का जब आप 1/6 करोगे तो जेड प्रोपोर्शनेट अमाउंट लेकर आएगा गुडविल का। तो 3 लाख अगर आप 1/6 करोगे तो आपका 50,000 आ जाएगा। जेड किसको पे करेगा, जिस पार्टनर को सेक्रीफाइस हुआ था, एक्स को, ठीक है। तो हमने गुडविल का एडजस्टमेंट एंट्री कर लिया। अब दूसरी चीज हमको क्या सेटल डाउन करनी है, बैलेंस शीट में ये देख लीजिए पहले कि बैलेंस शीट में हमारे पास कुछ ऐसा पड़ा है जो पार्टनर्स आपस में डिवाइड कर सकें। हाँ, रिजर्व का पैसा आप पार्टनर्स में डिवाइड कर सकते हो। कौन से रेशो में डिवाइड करोगे, ओल्ड रेशो में। तो 18,000 आप तीनों पार्टनर्स में डिवाइड कर देना। डिवाइड करोगे तो पार्टनर की कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा।
Reserve fund debit to X capital to Y की कैपिटल टू जेड कैपिटल। पुराने रेशो में कितना पैसा है? 18,000। पुराना रेशो क्या है? ये वाला 3 2 1। 18,000 को आप 3 2 1 में डिवाइड करके देख लीजिए, आपके पास आ जाएगा 9,000, 6,000 और 3,000। क्योंकि 18,000 के आप क्या करोगे, टोटल 6 हिस्से करोगे, क्योंकि टोटल फर्म के कितने हिस्से हैं देखा जाए तो टोटल ओवर के 6 हिस्से हैं, तो 18,000 को 6 से डिवाइड करोगे तो 3 आएगा, तो 3,000 into 3 9,000, 3,000 multiply 2 6,000, 3,000 into 1 3,000। तो ये रिजर्व फंड हमने डिवाइड कर दिया तीनों पार्टनर्स में, तीनों पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट हो चुका है। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड कभी भी पार्टनर्स में डिवाइड नहीं होता है, क्योंकि ये पार्टिकुलर एम्प्लॉय से रिलेटेड ही होता है। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड दोनों के अंदर बहुत डिफरेंस है। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का जो पैसा आता है पार्टनर्स के प्रॉफिट में से कलेक्ट करता होता हुआ आता है। पार्टनर्स का प्रॉफिट हुआ, पूरा डिवाइड नहीं किया, थोड़ा सा अमाउंट हमने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में डाल दिया, इसलिए वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के ऊपर पार्टनर्स का हक होता है। पर एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड के अंदर जो पैसा रखा जाता है वो कुछ हिस्सा एम्प्लॉय देता है और कुछ हिस्सा एम्प्लॉयर देता है, मतलब फर्म पे कर दिया है। इसलिए employee provident fund exactly employees का होता है, इसके ऊपर पार्टनर का कोई हक नहीं होता। इसलिए आप एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड को पार्टनर्स में डिवाइड नहीं कर सकते। इसकी जगह पे मान लो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व होता, आप डिवाइड कर सकते थे, पर आपको मैं फिर से बोल रहा हूं एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड आप पार्टनर्स में डिवाइड नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पे सिर्फ एक ही आइटम थी जो उनकी कैपिटल के अंदर हम ट्रांसफर कर सकते थे, that was reserve fund, जिसकी हमने जनरल एंट्री यहाँ पे कर दी है। नेक्स्ट, फिक्स्ड एसेट कितनी परसेंट कम हो गई है? 10%। अब पीछे वाली वीडियो के अंदर हमने देखा था प्रॉपर्टीज की वैल्यू में जब भी कोई इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, लायबिलिटी की वैल्यू में कुछ भी इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, कौन से अकाउंट की हम हेल्प लेने वाले हैं? रीवैल्यूएशन अकाउंट की हम हेल्प लेने वाले हैं। अब फिक्स्ड एसेट की वैल्यू में 10% का डिक्रीज हुआ है, तो क्या करेंगे? आपको मैंने पीछे वाली वीडियो में बताया था, जब भी किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू में कमी आने वाली है, जब भी किसी प्रॉपर्टी की मतलब एसेट की वैल्यू में कमी आने वाली है, कहां लिखेंगे हम? रीवैल्यूएशन अकाउंट की डेबिट साइड में। अब ये देख लेते हैं वैल्यू में कितनी कमी आई है। फिक्स्ड एसेट की वैल्यू 10% कम हुई है, तो 1.5 लाख का अगर आप 10% देखोगे तो कितना हो गया? 15,000। ये 15,000 आप कहां लिखोगे? रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट में। एंट्री कर दीजिए, रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट। आपको पूरा लिखना है, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं। टू फिक्स्ड एसेट कितना? 15,000 रुपए। आपने ये 15,000 की एंट्री कर दी। फिक्स्ड एसेट का भी हमारा सेटल डाउन हो गया।
उसके बाद रीवैल्यूएशन के एक्सपेंस हुए हैं। अब रीवैल्यूएशन करने के टाइम पे फर्म के कुछ एक्सपेंस हुए हैं, तो एक्सपेंसेस कहाँ पे लिखने वाले हो आप? मैंने आपको बताया था रीवैल्यूएशन अकाउंट के अंदर डेबिट साइड में एक्सपेंस और लॉस आते हैं। अब प्रॉपर्टीज की वैल्यूएशन के टाइम पे फर्म का 3000 रुपए का खर्चा हो गया, फर्म ने क्या किया, खुद पे किया, कहाँ दिखाओगे, रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट में। इसलिए आपको इस 3000 के लिए भी क्या करना है, रीवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट करना है। फर्म ने खुद पेमेंट की है तो आप लिख दीजिए टू बैंक अकाउंट या कैश अकाउंट, 3000 रुपए की आपने ये एंट्री कर दी। ठीक है, इसके बाद हमारे पास कुछ और एडजस्टमेंट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करने के लिए नहीं है। क्या करने वाले हैं, रीवैल्यूएशन अकाउंट हमारा क्लोज हो जाएगा। मान लीजिए हमने रीवैल्यूएशन अकाउंट बना दिया, एक मिनट मानकर चलिए कि रीवैल्यूएशन अकाउंट हमने प्रिपेयर किया। अब ध्यान से देखना, रीवैल्यूएशन अकाउंट के अंदर पूरी की पूरी यहाँ पर देखिए कौन कौन सी एंट्री डेबिट के अंदर है। सिर्फ दो ही एंट्री ऐसी है जो रीवैल्यूएशन अकाउंट की डेबिट में है, ये वाली भी डेबिट में है, ये वाली भी डेबिट में है। अगर मैं यहाँ पे रीवैल्यूएशन अकाउंट रेडी करूं तो डेबिट में ही हमारा 15,000 का अमाउंट है, डेबिट में ही हमारा 3,000 का अमाउंट है। क्रेडिट साइड के अंदर कोई अमाउंट लिखने के लिए है ही नहीं, क्योंकि इस एंट्री में भी रीवैल्यूएशन अकाउंट को मैंने क्या किया है, डेबिट 15,000। इस एंट्री के अकॉर्डिंग भी मैंने रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्या किया है, डेबिट किया है, कितने से, 3,000 से। अल्टीमेटली रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में तो अमाउंट है, क्रेडिट में कोई अमाउंट नहीं है। इसका मतलब है कि फर्म को 18,000 का यहाँ पे लॉस हो रहा है। अब ये लॉस होगा तो पार्टनर्स में कौन से रेशो में डिवाइड हो जाएगा, ओल्ड रेशो में, क्योंकि ये प्रॉपर्टीज लाइबिलिटी जो रखी हुई थी कौन से रेशो में रखी हुई थी, 3 2 1 में। ठीक है, तो हम क्या करने वाले हैं, इस लॉस को 18,000 के लॉस को पार्टनर्स में डिवाइड कर देंगे ओल्ड रेशो में 3 2 1 में। तो आप रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट कर दीजिए और पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। क्योंकि जब आप रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्लोज करोगे तो यहाँ पे लिखोगे ना by loss transfer to partners capital account. इसका मतलब है कि ये एंट्री आपने कहाँ पे की, रीवैल्यूएशन अकाउंट की क्रेडिट में की। इसलिए अपने को रीवैल्यूएशन अकाउंट तो क्या करना है, क्रेडिट करना है, और पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट क्या करना है, डेबिट करना है। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए A's capital account debit, sorry X का कैपिटल अकाउंट डेबिट, Y का कैपिटल अकाउंट डेबिट, Z का कैपिटल अकाउंट डेबिट और टू रीवैल्यूएशन अकाउंट। कितना लॉस डिवाइड करना है आपने, 18,000 का। कौन से रेशो में डिवाइड करना है, 3 to 1 में। 3 to 1 में जब आप 18,000 के लॉस को जब आप डिवाइड करोगे तो तीनों पार्टनर में कितना कितना अमाउंट आ जाएगा, 9,000, 6,000 and 3,000। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अंदर हमने क्या देखा, देखो स्टेप बाय स्टेप में फिर से एक बार क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूं। ये हमारी इक्वेशन थी 31/3/2019 को पार्टनर्स 3 to 1 के अंदर पार्टनर है। इसी डेट को हमारे पास बैलेंस शीट है, सब दिया हुआ है। पार्टनर्स ने डिसाइड किया 1/4/2019 से हमारा रेशो क्या होने वाला है, इक्वल होने वाला है 1 1 1। इस डेट को कह रहे हैं कि हमारी एसेट्स में, फिक्स्ड एसेट में 10% का डिक्रीज हो गया है। गुडविल 3 लाख की कैलकुलेट की हमने। फिर कहते हैं कि रिवैल्यूएशन का एक्सपेंस भी हो गया है 3,000 रुपए का, जो फर्म ने खुद पे किया है। कहता है कि आप जर्नल एंट्रीज करके दिखाइए, सिंपल सी बात। बैलेंस शीट में वो देख लीजिए जो आप बांट सकते हो। रिजर्व फंड आपने बांटना था, तीनों पार्टनर्स में आपने ओल्ड रेशो में बांट दिया। गुडविल की वैल्यूएशन की आपने 3 लाख की। मान लो आप स्टार्टिंग से क्वेश्चन स्टार्ट करते थे, चलो पहला स्टेप क्या था हमारा, फिक्स्ड एसेट 10%, हमने फिक्स्ड एसेट की एंट्री कर दी। 10% से कम करना था, ये एंट्री हमारी फिक्स्ड एसेट की थी, हो गई। फिक्स्ड एसेट को हमने 10% से कम कर दिया, कहां पे डाला, रिवैल्यूएशन अकाउंट में। दूसरी बात, गुडविल की वैल्यूएशन 3 लाख। अब गुडविल की वैल्यूएशन 3 लाख की सेटिंग कैसे करेंगे, सेक्रीफाइस रेशो पता करके। सेक्रीफाइस रेशो आपने पता किया, क्या देखा, एक्स को सेक्रीफाइस हुआ, जेड को गेन हुआ। जिस पार्टनर को गेन होगा वो क्या करेगा, सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को इस अमाउंट का प्रोपोर्शनेट अमाउंट क्या कर देगा, पे कर देगा। 3 लाख का 1/6, तो 3 लाख का जब आप 1/6 करोगे तो आप चेक करके देख लेना 50,000 पार्टनर को पे करना होगा, जेड को एक्स को। तीसरी बात क्या थी, रिवैल्यूएशन के 3,000 के खर्चे हो गए, 3,000 के खर्चे यहाँ लिख दो, आप लिख दिया, ठीक है। रिजर्व फंड का आपको मान लो अब आके पता लगा, कोई बात नहीं, रिजर्व फंड की एंट्री अब कर दो आप, ये कर दी एंट्रीज आप ऊपर नीचे कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या, 3,000 का खर्चा भी अब लिख चुके हो रिवैल्यूएशन अकाउंट के अंदर, ये एंट्री भी आ चुकी है। रिवैल्यूएशन अकाउंट अपन ने क्लोज करना है, क्लोज करने के बाद क्या करना है, लॉस डिवाइड हो जाएगा। क्लोज करने के लिए क्या किया, आप ध्यान से चेक करके देख लो, यहाँ पे भी रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट है, यहाँ पे भी डेबिट है, दोनों जगह डेबिट है, मतलब 18,000 रुपए से रिवैल्यूएशन अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है। अल्टीमेटली फर्म को 18,000 रुपए का नुकसान हुआ है। ये नुकसान फर्म क्या करेगी, तीनों पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में डिवाइड करने वाली है। ओल्ड रेशो में क्यों डिवाइड किया, क्योंकि ये जो सारी की सारी रखा हुआ था, ये सारा का सारा मैटर जो हुआ है पड़ा पार्टनर्स के पास, कौन से रेशो के अकॉर्डिंग चलता आ रहा था, 3 to 1 के अकॉर्डिंग। इन्होंने जो रेशो चेंज किया है वो फ्यूचर के लिए चेंज किया है, पर अभी तक जो हमने सेटिंग करनी है वो ओल्ड रेशो के अकॉर्डिंग करनी है, गुडविल की वैल्यूएशन सेक्रीफाइस रेशो के अकॉर्डिंग करनी है। तो फर्म के पास आज की डेट पे अगर कोई रिवैल्यूएशन अकाउंट में कोई लॉस हुआ है, वो लॉस पार्टनर्स ओल्ड रेशो में ही डिवाइड कर लेंगे। तीनों पार्टनर्स के अंदर हमने 18,000 रुपए डिवाइड कर दिया और ये हमारा क्वेश्चन इसी के साथ कंप्लीट हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो में अंदर हम इससे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स केस स्टडी करेंगे। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।